वन प्लस के फ़ोन में डिस्प्ले में जो ग्रीन लाइन का इशू है, क्या इस फ़ोन में भी देखने को मिलेगा? तो वन प्लस के इस Nord CE 4 5G को मैंने अच्छा खासा रिव्यू कर लिया है, काफ़ी सारे फ़ोन के साथ में मैंने इसको कंपेयर भी किया है। तो आज इस वीडियो के अंदर इस फ़ोन में क्या अच्छा है क्या बुरा है बहुत ही शॉर्ट में समझाने की कोशिश करूंगा। I hope आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना। सबसे पहले तो इस फोन का जो डिज़ाइन है वो मुझे काफ़ी पसंद आया। मेरे पास मार्बल फिनिश वाला वेरियंट है जो लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा था। वैसे दो वेरियंट के अंदर ये फ़ोन आता है, लेकिन ग्रे वाले के अंदर फिंगरप्रिंट के निशान काफ़ी जल्दी आ जाते हैं अगर आप उसको बिना कवर के यूज़ करते हो। तो ऐसे में मार्बल फिनिश वाला वेरियंट ज़्यादा अच्छा है। वैसे गुड क्वालिटी का केस भी आपको मिल जाता है जो कि कम से कम जल्दी से पीला तो नहीं पड़ता। बिल्ड क्वालिटी इसका प्लास्टिक का है, लेकिन फोन कहीं से भी फ्लैक्स नहीं कर रहा। इसके अलावा जो इन हैंड फील है वो ऐसा है कि आप सिंगल हैंड यूज नहीं कर पाओगे क्योंकि पाँच हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी इसके साथ में देखने को मिलती है। बट उसके बावजूद इसका जो वेट मैनेजमेंट है वो इन्होंने काफी अच्छे से किया है। फोन आपको बिल्कुल भी हेवी फील नहीं होता, सिर्फ वन एटी नाइन ग्राम के आसपास है। तो बिल्ड और डिजाइन फोन का काफी अच्छा है। इसके अलावा हैप्टिक्स काफी अच्छे देखने को मिलते हैं और इसके अलावा ये फोन I P fifty four की रेटिंग भी लेकर आता है। अब बात करते हैं इस फोन के डिस्प्ले की, तो सिक्स पॉइंट सेवन इंच का एक full H D plus ten bit AMOLED display मिलता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज के हाई रिफ्रेश रेट के साथ में। यूट्यूब और नेटफ्लिक्स के ऊपर एच डी आर कंटेंट भी सपोर्ट करता है। लेकिन इस डिस्प्ले में एक छोटी सी दिक्कत है कि यूट्यूब पर जब आप four K H D R videos play करते हो तो काफी लैग देखने को मिलता है और वीडियोस अटक अटक कर चलते हैं। तो ये चीज ऐसी है कि सॉफ्टवेयर अपडेट से इनको फिक्स करना पड़ेगा। बाकी ब्राइटनेस ऐसा है कि आउटडोर में डिस्प्ले को काफी अच्छे से यूज कर सकते हो। ग्यारह सौ निट्स का है लेकिन काफी ब्राइट है। अदर देन डिस्प्ले क्वालिटी भी काफी अच्छी है, कलर्स के साथ साथ डिटेल्स काफी अच्छे निकल कर आते हैं। डिस्प्ले ब्लैक्स काफी अच्छे प्रोड्यूस करती है, पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन दिया है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर काफी अच्छे से काम कर रहा है और वन ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ में डिस्प्ले आपको काफी स्मूथ फील होगा। आप में से काफी सारे लोगों को इसके डिस्प्ले को लेकर थोड़ा सा इशू है कि क्या यहाँ पर कोई ग्रीन लाइन का इशू इन फ्यूचर देखने को मिलेगा। तो देखो अभी के लिए बता पाना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि शुरुआत के अंदर ऐसा कोई इशू नहीं होता। इन फ्यूचर ये इशू होता है, हो सकता है दो साल के बाद कहीं जाकर आपको इसमें ग्रीन लाइन का इशू देखने को मिले या फिर ना मिले। पर्सनली मेरी बात करूं तो नॉर्ड 2 जो कि मैं कुछ टाइम पहले यूज़ कर रहा था, वहां पर मुझे ग्रीन लाइन का इशू देखने को मिला था जो कि ऑलमोस्ट दो साल के बाद हुआ था। अब ऐसा इस फोन के साथ में होगा या फिर नहीं, देखो अभी के लिए प्रेडिक्ट करना तो इम्पॉसिबल है। बाकी साउंड के लिए यहाँ पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलता है और साउंड क्वालिटी इसके साथ में बहुत ही अच्छी है, साथ ही साथ डिटेल्स भी स्पीकर बहुत अच्छे प्रोड्यूस कर रहे हैं। लेकिन थ्री पॉइंट फाइव का जो ऑडियो जैक है वो इस फोन के साथ में मिसिंग है, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना। बाकी सॉफ्टवेयर में ये डिवाइस लेटेस्ट एंड्रॉइड फोर्टीन के साथ में आता है जो कि ऑक्सीजन ओएस के फोर्टीन वर्जन पर बेस है। दो साल के ओएस अपडेट और तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट आपको इस फोन के साथ में देखने को मिल जाएंगे। ब्लॉटवेयर्स के अंदर सिवाय नेटफ्लिक्स के आपको कोई फालतू का ऐप्स नहीं दिया। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस इस फोन के साथ में बहुत ही अच्छा है, सॉफ्टवेयर काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज है, एनिमेशन और जेस्चर्स काफी स्मूथ है। इसके अलावा पच्चीस हजार रुपए के अंदर ये आपको परफॉर्मेंस भी काफी स्मूथ निकाल के देगा क्योंकि स्नैपड्रैगन का सेवन जेन थ्री प्रोसेसर दिया है, L P D D R four X RAM है और U F S three point one का स्टोरेज है। सबसे पहले अंटूटू स्कोर अगर आप देखोगे तो आठ लाख से ऊपर निकल कर आते हैं, जिसका सीधा सा मतलब है कि ये डिवाइस आपको बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देगा। डे टू डे टास्क बहुत ही आराम से हो जाएंगे, अच्छी खासी मल्टी आप कर लोगे और तो और गेमिंग में भी कोई दिक्कत नहीं है। बीजीएमआई में आप इसके साथ में सिक्सटी एफपीएस की गेमिंग कर सकते हो, जो कि नथिंग फोन टू के मुकाबले काफी ज्यादा स्टेबल है। दो से तीन घंटे कैजुअल गेमिंग भी अगर आप करते हो तो बहुत ही आराम से हो जाएगा। कोई थ्रोटल, कोई हीटिंग इशू इस डिवाइस के साथ में नहीं है। मतलब इसका जो प्रोसेसर है उसको यहाँ पर इन्होंने बहुत ही अच्छे से ऑप्टिमाइज किया है। लेकिन अगर आप ऐसे यूजर हो जो कि गेमिंग बहुत ज्यादा करते हो, हार्डकोर गेमिंग करना आपको पसंद है, तो ऐसे के अंदर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस फोन के साथ में ना जाकर पोको एक्स सिक्स प्रो के साथ में जाओ, जो कि पच्चीस हजार के बजट में एक मोस्ट पावरफुल फाइव जी फोन है। लेकिन उस फोन के भी कुछ प्रोज और कॉन्स है, तो डिटेल कंपेरिजन अगर आप देखना चाहते हो तो चैनल पर आपको मिल जाएगा, उसे एक बार जाकर चेकआउट कर सकते हो। बात करें बैटरी फीचर की, जहां पर ये फोन डेफिनेटली काफी तगड़ा ऑप्शन है। पाँच हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी इसके साथ में दिए, साथ में हंड्रेड वॉट की फास्ट Charging. बैटरी बैकअप इस फोन के साथ में कमाल का है, कोई आइडल रेंज जैसा इशू नहीं है। साथ ही साथ अच्छा खासा यूज भी अगर आप कर लोगे तो एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से निकाल देगा। नेटवर्क्स की बात करें तो डुअल फाइव जी फोन है, फाइव जी के सात बैंड सपोर्ट करता है। सात बैंड दिए, पूरे आठ बैंड भी नहीं दिए, पता नहीं क्यों। बाकी अभी तक जितना मैंने इसके फाइव जी को टेस्ट करके देखा है, फाइव जी प्लस मुझे एक बार भी देखने को नहीं मिला। इवन नथिंग फोन भी यहाँ पर फाइव जी प्लस शो कर रहा था, लेकिन इस फोन के साथ में देखने को नहीं मिला। बाकी फाइव जी की स्पीड ऑलमोस्ट सेम से देखने को मिली। इसके अलावा ये फोन वाईफाई सिक्स और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट फोर को भी सपोर्ट करता है। एनएफसी का फीचर इसके साथ में नहीं दिया, लेकिन आईआर ब्लास्टर का फीचर जरूर से आपको मिलता है, जहां से आप अपने होम अप्लायंस को as a remote control use कर सकते हो। बाकी कॉलिंग के लिए आपको डुअल माइक मिलता है, कॉल क्वालिटी काफी अच्छी है। साइलेंट कॉल रिकॉर्डिंग भी आप इसके साथ में कर सकते हो, बस वहां पर आपको ओ डायलर को डाउनलोड करना पड़ेगा। सिम स्लॉट हाइब्रिड है, दो सिम या फिर एक सिम एक मेमोरी कार्ड यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं इस फोन के कैमरास के बारे में, लेकिन उससे पहले कहीं पर भी आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना और एक अच्छा सा कमेंट कर दो ताकि वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। अब कैमरा में यहाँ पर वैसे तो पीछे तीन सेंसर मिलते हैं, बट काम के सिर्फ दो सेंसर है। पचास मेगापिक्सल का मेन है और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। सेल्फी यहाँ पर 16 मेगापिक्सल की देखने को मिलती है। अब कैमरा परफॉर्मेंस की अगर बात कर रहे हैं तो सबसे पहले देखो, मैंने इस फोन के कैमरा को आईकू जी नाइन से कंपेयर किया, नथिंग फोन टू ए से भी कंपेयर किया, और तो और मैंने पोको एक्स सिक्स प्रो के साथ में भी इसको कंपेयर किया। इस फोन के कैमरा में एक चीज़ बहुत ही कॉमन थी जो कि मुझे पर्सनली काफ़ी सही लगी कि यहाँ पर जो कलर्स है वो आपको बिल्कुल कंसिस्टेंट देखने को मिलता है। इसके अलावा जो स्किन टोन्स होते हैं वो बिल्कुल नेचुरल होते हैं। हाँ, कुछ सिनेरियोज के अंदर जो फोटोज है वो थोड़ी सी ओवर शार्प हो जाती है और फोटोज के अंदर जो कॉन्ट्रास्ट है वो भी आपको थोड़ा सा बढ़ा हुआ नजर आएगा। रही बात लाइट कंट्रोल की, तो वैसे तो कैमरा काफ़ी अच्छे से हैंडल कर लेता है, लेकिन कुछ जगह पे एच डी आर कंट्रोल करने के चक्कर में सब्जेक्ट को थोड़ा सा डार्क कर देता है। बाकी डिटेल्स वगैरह रेयर कैमरा के साथ में बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है। बात आती है अगर पोर्ट्रेट शॉट्स की तो काफ़ी अच्छे देखने को मिलता है। आईकू और नथिंग में जहाँ पर टू एक्स मोड पर भी आप ज़्यादा अच्छे पोर्ट्रेट शॉट्स ले सकते हैं। वन प्लस के इस फोन में आपको वो चीज़ देखने को नहीं मिलेगी। बाकी आर्टिफिशियल लाइटिंग या फिर लो लाइट के केस में वन प्लस ने बहुत ही कमाल कर दिया। फोटोज बहुत ही ब्राइट होते हैं, कलर्स काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं और नॉइज़ भी आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा। इसके अलावा आठ मेगापिक्सल का जो अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस आपको दिया है, वहाँ से आप डिसेंट टाइप के फोटोज निकाल सकते हैं। आठ मेगापिक्सल के अकॉर्डिंग डिटेल्स थोड़े से कम होते हैं, लेकिन कलर और लाइट कंट्रोल यहाँ पर काफ़ी अच्छा है। वीडियोज़ की अगर बात करें तो रेयर कैमरा से फोर के थर्टी एफ पी एस तक के वीडियोज़ आप बना सकते हो।
क्वालिटी बहुत ही कमाल की देखने को मिलती है, चाहे आप नथिंग फोन 2A से कंपेयर करो या फिर पोको X6 Pro के साथ में। पर स्टेबिलिटी की अगर बात आती है तो नथिंग फोन 2A से तो बेटर है, बट पोको से थोड़ी सी कम देखने को मिलेगी। अब आते हैं इसके सेल्फी कैमरा पे, जहां पर आपको काफ़ी अच्छे फोटोज देखने को मिलेंगे। जूम करने पर आपको डिटेल्स भी मिलते हैं, साथ ही साथ स्किन टोन्स और कलर्स भी काफ़ी अच्छे होते हैं। इवन जो लाइट कंट्रोल है वो भी यहाँ पर कैमरा काफ़ी अच्छे से कर लेता है। रही बात पोर्ट्रेट शॉट्स की, तो हल्का सा मुझे ऐसा लगा कि एज डिटेक्शन थोड़ा सा और इंप्रूव करने की ज़रूरत है। वीडियोस की अगर बात करें तो ten eighty P thirty F P S तक के वीडियोस बनाने का ऑप्शन आपको मिलता है। क्वालिटी तो देखो काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन वन प्लस के जो वीडियोस होते हैं वो स्टेबल नहीं होते। अब सबसे लास्ट में बात करते हैं फाइनल कंक्लूजन की। तो देखो पच्चीस हज़ार रुपये से कम के अंदर मैं इसको एक बेस्ट फाइव जी फोन तो नहीं बोल सकता, लेकिन हाँ एक गुड फोन इसको आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। फोन में कुछ दिक्कतें भी है जो कि सॉफ्टवेयर अपडेट से फिक्स करने की जरूरत है, जैसे कि फोर के एच डी आर वीडियोस उतने स्मूथ प्ले नहीं हो रहे। इसके अलावा कैमरा के अंदर जो कॉन्ट्रास्ट है, जो एच डी आर कंट्रोल है, उसको थोड़ा सा इंप्रूव करने की जरूरत है। बाकी इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि इस फोन में कोई दिक्कत है। तो पच्चीस हज़ार से कम के बजट पर डेफिनेटली आप इस फोन के साथ में जा सकते हो। बाकी नथिंग फोन टू से भी मैंने इसको कंपेयर किया और पोको एक्स सिक्स प्रो के साथ में भी कंपेयर किया। डिटेल कंपेरिजन अगर आप देखना चाहते हो तो चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हो। फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। डिवाइस से रिलेटेड और कोई सवाल है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझे पूछ लेना, मैं डेफिनेटली आपको आंसर कर दूंगा। बहुत ही सिंपल वे में मैंने इस फोन के सारे प्रोज और कॉन्स आपको बता दिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।